त्री भाईयों और भहनों नमस्कार आज मैं अपने प्रदेश में कुरोना वाइरस संक्रमण की सिती को लेकर आपके समझाया हूँ 36 गड़ में कुरोना संक्रमण अन्य राजियों के मुकाबले में नियंत्री जरूर है लेकिन पिछले कुछी दिनों से संक्रमीत ब्यक्चियों के संक्या में त्रम्षा बढ़ोत्री हो रही है यह सब अनलाग के दोरां सौधानी और बचाय के उपाय नहीं अपनाने के कारण हुआ हमें करोना संक्रमन को रोकने के लिए शहरों में लागडाउन का निर्णाए लेना पड़ा आप इस लागडाउन को गंभीता से लें लागडाउन से लोगों को कठ्थाएं का सामना करना पड़ता है लेकिन अगर लोग सुरक्षा और बचाव के लिए नीमों का पालन नहीं करेंगे तो लागडाउन की सित्थी से बचा नहीं जा सकता यह समय मेरे लिए आपके लिए चिंतित होने, बिमारी से साधान रहने और बचाव के उपाय को गंभीता से लेने का समय है 36 गड़ में कुरोना पीड़ितों का रिकावरी दर बेहतर है और मृत्तु दर काफी कम है हम देश के अनेक राज्यों से बेहतर कर रहे हैं आपके सहयोग से, कुरोना संक्रमन से बचाव की दिशा में और बेहतर करेंगे खिलाल राज्य में रोजाना 5000 से अधिक सेंपलों की जाच हो रही है सीग रही इसे बढ़ाकर 10,000 तक करने का लक्ष है हमारे राज्य में चिकी सक पूरे समर्पन से कुरोना मरीजों का इलाज कर रहे हैं इलाज के बाद अब तक बड़ी संख्या में मरीज स्वस्थ होकर अपने घर लाओ चुके हैं राज्य के 8-6-3 और 22 जिला इस्तरी अस्पतालों में कोविड-19 के मरीजों के इलाज की दिवस्था की गई है सभी कोविड अस्पतालों में मास्क, TPE कीट, टिपल लेयर मास्क, वीटियम और जरूरी दवाईयों के परियात संख्या में इंतजाम सुनिश्चित किये गये हैं मैंने अधिकारियों को आक्सिमिटर के उपलब्दता सुनिश्चित करने के बारे में भी निर्देशित किया है मेरा आप से आग्रह है कि सभी अनुवार रूप से मास्क पहने, बार बार हाथ धोते रहें लोगों से दूरी बनाया रखें, भीड़ भार करने से बचें, अगर हम यह सब करेंगे तो कुरोना वाइरस का संक्रमन रोकने में सफल होंगे राजिसासन, हमारे सारे यहाग, चिकिस्स, सफाई कर्मी, पुलिस आदी, कुरोना संक्रमन के प्रसार को रोकने और उप्चार में लगे हैं लेकिन अगर आप साधानी नहीं रखेंगे, बचाओ के उपायों का पालन नहीं करेंगे, तो फिर कुरोना वाइरस संक्रमन के रोक थाम मुस्किल होगी मुझे जानकारी मिली है, कि कुछ इस्थानों पर लोग सेंपल लेने जा रहे हैं, स्वास कर्मियों के दल्ग का विरोत कर रहे हैं उन्हें जाज करने से रोक रहे हैं, मेरा आप से नेविदन है, कि आप इस सिती की गंभिरता को समझें ये सब आपके और आपके परवार के स्वास के बिहतरिक ले किया जाए हैं, हमें स्वास कर्मियों का सही योग करना है एद और रक्षा बंदन के पर्व समीप आ रहे हैं, आप सब को इन पर्व की सुबकामना है पर्व को मनाते समय या ध्यान रखें, कि हम के वल अपने घर, परिवार के लोगों के साथ ही या पर्व मनाएं कुरोना से बचाव के लिए ऐसा करना बहुत जरूरी है हमें अपने समाजिक दायतों का पालन करते हुए भीड़ भार करने से बचना होगा मुझे पूरा विश्वास है, हम सब इसीती की गंभीरता को समझेंगे और कुरोना संक्रमन को रोकने में सहीयोग देंगे धन्यवाद